और दोस्तों, आपका exam favourite चैनल में स्वागत है। और आज मैं जो आपके लेकर आया हूँ वो क्या हुआ, अभी जेल प्रहरी की जो वैकेंसी आई है उसके हिसाब से मैंने सोचा कि मेरे को जो जेल प्रहरी के जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है मेरे को वो लाना चाहिए। और वो मैं लाने के लिए बस उसी के लिए मैंने इंतज़ार किया कुछ दिन। उसके बाद में मैंने आज से आज की आज का रक्षाबंधन है और मैंने आज से इसके वीडियोस डालना चालू कर दिया है। यानी एक क्वेश्चन के ऊपर में मैं एक वीडियो बनाऊँगा दोस्तों, है ना, ठीक है। तो जो जेल प्रहरी डिपार्टमेंट है, जेल प्रहरी का जो 2018 में जो एग्ज़ाम हुई थी 19 सितंबर 2018 को 9 बजे जो एग्ज़ाम हुई थी उसका ये वाला क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अब हम चलेंगे सीधे क्वेश्चन के ऊपर में। और जो आज का जो क्वेश्चन है, आज का जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो पहला है वो है आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। मध्य जो इसके क्या है दोस्तों, इसमें जो बीस बीस नंबर के क्वेश्चन, बीस बीस क्वेश्चन है इसमें जो, तो हम जो स्टार्टिंग के जो बीस नंबर के जो जनरल नॉलेज के क्वेश्चन है हम सबसे पहले उसको पढ़ेंगे। तो जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, तो वो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, मध्य प्रदेश शासन द्वारा वर्ष यानी किस वर्ष में मध्य प्रदेश शासन द्वारा वर्ष खालिस्तान में आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना की गई थी। तो दोस्तों इसके लिए जो ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ बयासी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका राइट आंसर उन्नीस सौ सत्तासी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका उन्नीस सौ सत्तासी, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका उन्नीस सौ सत्तासी। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के उस शहर का नाम बताइए जहां प्रत्येक वर्ष ध्रुपद समारोह का आयोजन किया जाता है। मध्य प्रदेश का उस शहर का नाम बताइए जहां पर प्रत्येक वर्ष ध्रुपद समारोह का आयोजन किया जाता है। दोस्तों ये एग्जाम, ये जो एग्जाम के जो क्वेश्चन मैं जो पढ़ा रहा हूँ ये आपके जेल प्रहरी के क्वेश्चन है, है ना। ध्यान से पढ़िएगा, क्या है वो जो नए क्वेश्चन नए पैटर्न तैयार होते हैं वो पुराने क्वेश्चन पेपर से ही पचास परसेंट क्वेश्चन लिए जाते हैं, इसलिए आप ध्यान से पढ़िएगा। और मैं इसके और भी वीडियोस लाऊंगा, इसके जो और भी जो प्रीवियस ईयर के जो शिफ्ट वाइज जो एग्जाम हो यानी एग्जाम हुई है, मैं उसके पूरे क्वेश्चन पेपर लाऊंगा आपके लिए, ठीक है। तो इसके लिए जो ऑप्शन होंगे उज्जैन, भोपाल, जबलपुर और इंदौर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा भोपाल। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा भोपाल, ठीक है दोस्तों। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में।
तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा वह है रानी विक्टोरिया की स्वर्णिम जय स्वर्णिम जयंती मनाने हेतु निर्मित किए गए यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल का नाम बताएं। इसके लिए जो ऑप्शन है Gateway of India, Victoria Memorial, India Gate और छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल। तो दोस्तों इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल। तो इसके लिए इस क्वेश्चन नंबर थर्ड के लिए जो ऑप्शन राइट आंसर होगा वो होगा हमारा छत्रपति शिवाजी टर्मिनल। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। क्वेश्चन नंबर जो फोर है वो है आधिकारिक आधिकारिक शुभंकर प्राप्त करने वाले भारत के प्रथम वन्यजीव रिजर्व का नाम बताएं। तो इसके लिए ऑप्शन है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय रिजर्व, ये कान्हा टाइगर रिजर्व, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा कान्हा टाइगर रिजर्व। इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा कान्हा टाइगर रिजर्व। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन वो है मजदूरों और गरीब परिवारों के लिए बिजली सब्सिडी देने हेतु मध्य प्रदेश शासन द्वारा 2018 का क्वेश्चन है, इसलिए 2018 के करंट अफेयर से इस क्वेश्चन को उठाया उसने, ना। मध्य प्रदेश शासन द्वारा 2018 में शुरू की गई योजना का नाम बताए। तो इसके लिए जो ऑप्शन है मुख्यमंत्री खेत तीर्थ योजना, संबल योजना, कृषि ऋण समाधान योजना, प्रधानमंत्री कृषि कृषि सिंचाई योजना। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका संबल योजना। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका संबल योजना। ठीक है दोस्तों, अब चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों के आर्थिक कार्यक्रमों के प्रस्तावों को अपनाया गया था? तो इसके लिए जो ऑप्शन होंगे कलकत्ता, दिल्ली, कराची और उर्द ऊर्जा ये ऊर्जा बोलता हूँ वर्धा। <laughs> तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड कराची। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका कराची। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। और हमारा जो अगला क्वेश्चन वो है मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2018 में राष्ट्रीय कालिदास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया था? दोस्तों ये 2018 का क्वेश्चन पेपर है, अब अभी चल रहा है वर्तमान में 2020 चल रहा है। तो 2020 में कालिदास राष्ट्रीय कालिदास सम्मान किसे मिला ये हमको मालूम होना चाहिए ना दोस्तों। तो अभी वर्तमान के हिसाब से इसका हमको आंसर याद रखना पड़ेगा। इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं वो है मैसनाम कामिनी कुमार सिंह, अंजोली इला मेनन, प्रभाकर कारेकर और हो जाएगा हरिचरण भुयन बोरबयन। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अंजोली इला मेनन। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका अंजोली इला मेनन। अब हमारा जो अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। दिल्ली में स्थित दिल्ली में स्थित कमल मंदिर किस धर्म के अनुयायियों का पवित्र स्थल है? दिल्ली में जो स्थित है जो कमल मंदिर है, है ना, लोटस टेम्पल, वो किस धर्म के अनुयायियों अनुयायियों का पवित्र स्थल है? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं दोस्तों वो ऑप्शन है पारसी धर्म, बहाई धर्म, यहूदी धर्म, जैन धर्म। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका बहाई धर्म। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और जो अगला क्वेश्चन है हमारा वो है 2017 में मध्य प्रदेश के किस हिस्से में किस हिस्से में दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म खोजा गया? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा चित्रकूट। इसके लिए ऑप्शन दिए हैं चित्रकूट, पन्ना, टीकमगढ़, शहडोल। तो इसका जो राइट आंसर होगा, हमारा करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा चित्रकूट। ओके दोस्तों, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा चित्रकूट। हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश राज्य में राज्य आनंद संस्थान के सामान्य निकाय के अध्यक्ष कौन हैं? तो दोस्तों इसके लिए जो ऑप्शन है राज्य के मुख्यमंत्री, राज्य के मुख्य सचिव, राज्यपाल और भारत के राष्ट्रपति। तो इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा राज्य के मुख्यमंत्री। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा हमारा राज्य के मुख्यमंत्री। ओके दोस्तों, अब चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है दीप से दीप जले के रचयिता कौन है? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है भगवान दत्त शर्मा, माखनलाल चतुर्वेदी, राहत इंदौरी, अटल बिहारी वाजपेयी। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका माखनलाल चतुर्वेदी। तो जो दीप से दीप जले, इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा हमारा माखनलाल चतुर्वेदी। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। तो जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो है भारत सरकार और आरबीआई के बीच, है ना, भारत सरकार और आरबीआई के बीच मौद्रिक नीति मौद्रिक नीति ढांचे पर समझौते का निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा एक लक्ष्य है? कौन सा एक लक्ष्य है? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं वो है मुद्रास्फीति, बेरोजगारी, गरीबी और जीडीपी। दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका राइट आंसर मुद्रा स्फीति। तो क्या होगा इसका राइट आंसर आपका मुद्रा स्फीति। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मुद्रा स्फीति। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारत के मेट्रोमैन के नाम से जाना जाता है? निम्न में से किसे भारत के मेट्रोमैन के नाम से जाना जाता है? तो इसके लिए ऑप्शन है श्री विनोद धाम, श्री ई श्रीधरन, श्री एम विश्वेश्वरैया, श्री मनमोहन शर्मा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका राइट आंसर श्री ई श्रीधरन। श्री ई श्रीधरन। तो जो मेट्रो मैन के नाम से जाने जाते हैं वो है Shri E Sreedharan. Next question, next question है, बैरन द्वीप भारत में एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है जो कहाँ पर स्थित है? जो बैरन द्वीप है वो कहाँ पर स्थित है भारत में, है ना। तो इसके लिए ऑप्शन हो जाएंगे रिची द्वीप समूह, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह और हो जाएगा लैम्ब्रिंथ द्वीप। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस शहर में चार मीनार स्थित है? देखो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आया है, भारत के किस शहर में चार मीनार स्थित है। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है, जेल प्रहरी की जो एग्ज़ाम होती है ये इतनी हार्ड नहीं होती है, पर हमको याद तो रखना है ना, क्या है अभी जो नया पैटर्न है, नए पैटर्न के हिसाब से एग्जाम पूछ, क्वेश्चन पूछ सकता है वो। तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं आगरा, दिल्ली, बेंगलुरु और हैदराबाद। इसका आंसर आप सभी को मालूम है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका हैदराबाद। राइट दोस्तों, तो इसका जो करेक्ट आंसर वो हो जाएगा आपका हैदराबाद, जो कि चार मीनार, जो चार मीनार है वो कहाँ पर है? हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने मध्य प्रदेश में भारत के प्रथम एकीकृत नियंत्रण और कमान केंद्र का शुभारंभ किया है? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं हमारे पास में वो है भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान भोपाल, और सेकंड ऑप्शन है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान Indore, Bhopal smart city development corporation limited, Maulana Azad राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान। तो दोस्तों इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका Bhopal smart city development corporation limited. इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Bhopal smart city development corporation limited. Okay दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांध सागर बांध परियोजना में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संयुक्त उद्यम नहीं है? दोस्तों एक क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, है ना, इंपॉर्टेंट है ये, इसके ऊपर से बहुत बार क्वेश्चन बने हैं। तो बांध सागर बांध परियोजना में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संयुक्त उद्यम नहीं है? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका छत्तीसगढ़। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका छत्तीसगढ़। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पश्चिम बंगाल में हावड़ा ब्रिज किस नदी पर बनाया गया है? पश्चिम बंगाल जो पश्चिम बंगाल में जो हावड़ा ब्रिज है वो किस नदी पर बनाया गया है? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है हुगली, महानदी, ब्रह्मपुत्र, जमुना। दोस्तों क्वेश्चन इजी है, लेकिन हमको हमारा फर्ज बनता है कि हम इस क्वेश्चन को याद रखें आसानी से, है ना। तो इसके लिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो आपका राइट आंसर होगा आपका हुगली नदी पर। किस नदी पर बनाया गया है? हुगली नदी पर बनाया गया है Howrah bridge. Okay, next question, और है वो है स्मार्ट सिटी मिशन को वर्ष में शुरू किया गया था, मतलब किस वर्ष शुरू किया गया था? स्मार्ट सिटी जो मिशन है उसको किस वर्ष शुरू किया गया था? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है 2015, 17, 2018 और 2014। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 2015। तो स्मार्ट सिटी जो मिशन है वो कब शुरू किया गया था? तो वो शुरू किया गया था आपका वर्ष 2015 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो किस मिशन का उद्देश्य चरणबद्ध तरीके से शहरी बेघर लोगों को आवश्यक सेवाएं सेवाओं युक्त आश्रय प्रदान करता है? किस मिशन का उद्देश्य है ना, किस मिशन का उद्देश्य सेवाएं प्रदान करता है? उसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो ऑप्शन है राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन, विरासत शहर विकास और विस्तार योजना, पूर्वोत्तर क्षेत्र शहरी विकास कार्यक्रम और जो लास्ट ऑप्शन है वो है अटल नवीनीकरण और शहरी परिवर्तन मिश्रण ये मिशन है ना। तो इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा वो हो जाएगा हमारा राइट आंसर शहर राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन। किस मिशन का उद्देश्य चरणबद्ध तरीके से शहरी बेघर लोगों को आवश्यक सेवाओं युक्त आश्रय प्रदान कर, करना है, है ना। किसका उद्देश्य है? तो वो है इसका एन यू एल एम, मतलब राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन। और जो हम चलेंगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, तो हमारा जो अगला क्वेश्चन है, देखो दोस्तों इसमें जो 20 क्वेश्चन है, है ना, वो क्या है, जनरल नॉलेज के जो 20 क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। ये जो 20 क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको जनरल नॉलेज के 20 क्वेश्चन आएंगे जो कि कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम चलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर में, इसी के, है ना। अब आएगा हमारे को जनरल हिंदी के क्वेश्चन आएंगे जिसमें से 20 क्वेश्चन बनेंगे, हिंदी के ऊपर में 20 क्वेश्चन आएंगे। तो दोस्तों ये जो 20 क्वेश्चन है, ये हिंदी के जो क्वेश्चन बन रहे हैं ये क्या है, 10वीं बैच के ऊपर है ना, 10वीं से आएंगे, 10वीं तक का है इसका। तो इसका जो हमारा हिंदी का पहला क्वेश्चन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, नी उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? नी उपसर्ग में से जो बना शब्द है निम्न में से कौन सा है? निकाय, नीलाभ, निष्काम और निकाय। देखो ऑप्शन नंबर फर्स्ट और ऑप्शन नंबर फोर्थ में केवल बस एक मात्रा का फर्क है, एक में छोटी की मात्रा है और एक की में बड़ी की मात्रा है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका छोटी की मात्रा वाला जो निकाय है, ये वाला ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, है ना। जो नी उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? निकाय। ये देखिए आप यहाँ पे छोटी ई का है और ये यहाँ पर दिया गया है छोटी ई का। तो हम चलेंगे अब हिंदी के नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में।
तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है अंगूर खट्टे होना मुहावरे का अर्थ निम्न विकल्पों में से कौन सा है। मतलब कि यह है कि अंगूर खट्टे होना जो मुहावरा है इसका जो अर्थ है वो क्या है, इसका जो अर्थ है, इसकी जो मीनिंग होगा वो क्या होगा। इसके लिए ऑप्शन दिए है मृत्यु निकट आना, कोई वस्तु न मिलने पर उसका दोष निकालना, एक ही स्थान पर पड़े रहना, या देने से माप, देने से साफ मना कर देना, कोई भी चीज़ को देने से साफ मना कर देना। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका राइट आंसर होगा कोई वस्तु न मिलने पर उसको दोष, उसका दोष निकालना, है ना, कोई भी वस्तु न मिलने पर उसका दोष निकालना। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है यथावत का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है। यथावत का जो शुद्ध रूप है वो कौन सा है, यथत, यथावत, यथवत या यथावत। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका यथावत, जो आप सभी को मालूम है। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा आपका यथावत। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा जो अगला क्वेश्चन है पंचवटी में निम्न में से कौन सा समास है, है ना। तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास, है ना। ऐसे ही question M P S I, M P constable जो है, ऐसे भी जो अपनी वन डे एग्ज़ाम जो होती है ना, वन डे एग्ज़ाम जो होती है, उनमें भी ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। इसलिए हमको इन क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। इसका मतलब ये नहीं कि पुराने पुरानी ईयर में जो प्रीवियस ईयर में जो आए हैं वो आएंगे ही नहीं। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट होते हैं, इनकी बहुत ही ज़रूरत होती है, हमको याद रखना चाहिए, है ना। तो मैं ऐसे शिफ्ट वाइज वो इसके इनके जो क्वेश्चन पेपर है पूरे आपको पढ़ा दूंगा मैं। दोस्तों अगर से आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है तो दोस्तों लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और सबसे इंपॉर्टेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका द्विगु समास। तो जो पंचवटी जो पंचवटी जो दिया हुआ है ना, पंचवटी जो शब्द दिया हुआ है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा उस कौन सा समास अगर पूछा जाए तो वो उसका राइट आंसर होगा आपका द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, आ उपसर्ग से आ उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है। आ उपसर्ग से कौन सा शब्द बना है हमको बताना है यहाँ से, अमर्त, अभरण, आभरण, अकारण। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आभरण। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, आभरण, आभरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, कमान का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है। जो कमान शब्द है, है ना, उसका निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है। कमान का विलोम क्या होगा, तीर, तर, तीर या तीर। तो इसका राइट आंसर आप सभी को मालूम है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बड़ी की मात्रा, बड़ी ई का जो है, जिसमें ती में जो बड़ी ई का मात्रा दी गई है ना, वो वाला इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। कमान का जो विलोम है ना, दिया तो है इसमें, लेकिन हमको इसमें क्या कंफ्यूज करने के लिए देखो इसमें छोटी ई और इसमें बड़ी ई का दिया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका तीर, बड़ी ई वाला तीर। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिफला में निम्न में से कौन सा समास है।
तो हमको इसका राइट आंसर बताना है। इसके लिए ऑप्शन दिए हैं कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास और द्विगु समास। त्रिफला में कौन सा समास है हमको बताना है। त्रिफला में जो देखिए ये त्रिफला मतलब तीन फल संख्या दी गई है, इसका मतलब जो राइट आंसर होगा इसका वो हो जाएगा आपका द्विगु समास। इसका जो राइट आंसर होगा क्या होगा? द्विगु समास। ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। भक्ति रस का स्थायी भाव क्या है? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं विश्वास, ईश्वर विषयक रति, समर्पण और आस्था। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका ईश्वर विषयक रति। तो भक्ति रस का जो स्थायी भाव होगा वो क्या होगा आपका? ईश्वर विषय विषयक रति। चलेंगे हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। संकल्प के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं सम धन कल्प, सम धन कल्प, सम धन कल्प और सम धन कल्प। तो इसके लिए जो बस यहाँ पे मात्राओं का फर्क होता है दोस्तों ना, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा देखिए स आधा म प्लस कल्प, क्या होगा? संकल्प। स आधा म प्लस धन प्लस कल्प। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन। ओके, ये जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका option number one. Next question, अब हमारा अगला क्वेश्चन है किंकर के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। मतलब जो किंकर का जो संधि विच्छेद होगा वो क्या होगा? किन धन कर, किम धन कर, किम धन कन और किम धन कर। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका किम धन कर। इसका राइट आंसर क्या होगा? किम धन कर। ये किम धन कर। तो इसमें जो आध म है वो है आधा म दिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा किम धन कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्षण, लक्षण नहीं है लक्षण है, लक्षण। लक्षण का जो शुद्ध रूप क्या होगा? लक्षण का जो शुद्ध रूप है वो क्या होगा? लक्षण, लाक्षण, लाचन या लक्षण। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका लक्षण। लक्षण क्या होगा इसका राइट आंसर? लक्षण। ओके, लक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है जो बाद में अधिकारी बने इसके लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? मतलब जो बाद में अधिकारी बने इसके लिए एक शब्द अगर से कहा जाए तो वो इसका जो क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा? उत्तराधिकारी, उत्तर, उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी और हो जाएगा आपका उत्तराधिकारी, है ना। ये देखिए उत्तर, बस मात्राओं का ही फर्क है इसमें, है ना, ध्यान रखिएगा। इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी। ये देखिए ये दिया गया है इसका राइट आंसर उत्तराधिकारी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड उत्तराधिकारी। बस मात्राओं का ही फर्क है इसमें, है ना। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में।
और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो क्वेश्चन जो है, जिसने ऋण उतार दिया हो उसके लिए कौन सा शब्द आएगा, है ना। ऋणी, जिसने ऋण उतार दिया हो उसके लिए क्या आएगा? ऋणी, उऋणी, उरिन या अनऋण। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उरिन। इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? उरिन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, कामदेव के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनिए। मतलब कामदेव के कामदेव के जो पर्यायवाची शब्द है वो कौन कौन से है, यहाँ पर दिए गए हैं ऑप्शन नंबर चार तक के। हमको इसका राइट आंसर बताना है। अंगन मर्दन मनोज, अंगन मादन मनोज, अंगन मदन मनोज, अगन मर्दन मनोज। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अंगन मनोज मदन, अंगन मदन मनोज। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, अंगन मदन और मनोज। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है, हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भावहनी त्रास्ती मुख नटती आखिनी सौ लप ला, लपटाती, आखिनी सौ लपटाती, एंची छुड़वाती ईची कर आगे आवती जाती में कौन सा रस है। इन सेंटेंस में हमको बताना है कि इसमें जो रस दिया गया है वो कौन सा रस है। शांत रस, भक्ति रस, वात्सल्य रस और श्रृंगार रस। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका श्रृंगार रस। तो इस सेंटेंस में जो रस है वो है आपका श्रृंगार रस। क्वेश्चन ए ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, घर के लिए सही पर्यायवाची शब्दों की जो पंक्ति है उसको हमको चुन के बताना है कि इसके लिए जो आ, कौन से ऑप्शन है, option number first, second, third या फोर्थ, राइट आंसर कौन सा होगा हमको बताना है। घर के लिए सदन निकेतन गे, सदन निकेतन गे, सदन निकेतन ग, साधन निकेतन गे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सदन निकेतन, सदन निकेतन गे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, सदन निकेतन गे, जो कि घर का पर्यायवाची शब्द है, है ना। तो इसका क्या राइट आंसर होगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका सदन निकेतन गे। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हो जाएगा, वो है अंतः अंत प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा है। अंत प्रत्यय से बना शब्द है वो कौन सा है, अंतः, अंतरंग, अंतिम या रटंत। तो दोस्तों इसका हमको राइट आंसर बताना है और इसका आंसर होगा रटंत। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, रटंत।
इसका option number four right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है करुण का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है। करुण का हमको विलोम शब्द बताना है और उसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है निष्ठुर, निष्ठुर, निष्ठुर। देखिए इसमें छोटी की मात्रा है, छोटा ऊ की मात्रा है और इसमें बड़ा ऊ की मात्रा है, है ना, और यह है निष्ठुर। तो इसका जो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका निष्ठुर। छोटा ऊ दिया है ना, छोटा ऊ दिया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका इस करुणा कलित हृदय में क्यों विफल रागिनी बजती, इसमें कौन सा अलंकार है हमको बताना है। तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं श्लेष अलंकार, यमक अलंकार, अनुप्रास अलंकार और उपमा अलंकार। तो दोस्तों इसका जो इस सेंटेंस में जो अलंकार है वो है, उसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका अनुप्रास अलंकार। तो इस जो सेंटेंस में जो अलंकार है वो कौन सा अलंकार है, तो वो जो हमारा अलंकार है वो है आपका अनुप्रास अलंकार। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा आपका अनुप्रास अलंकार। क्या होगा दोस्तों इसका राइट आंसर? अनुप्रास अलंकार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, दखी दोपहरी धाम की छाहो चाहती छा में कौन सा अलंकार है हमको बताना है। इसके लिए ऑप्शन है यमक, ये श्लेष, यमक, अनुप्रास और उपमा। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका अनुप्रास अलंकार। ओके दोस्तों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका अनुप्रास अलंकार। यानी इस सेंटेंस में जो दिया है उसका राइट आंसर होगा हमारा क्या हो जाएगा अनुप्रास अलंकार, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर ही जनरल हिंदी के क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं। अब हम चलेंगे इंग्लिश के, जनरल इंग्लिश के क्वेश्चन के बारे में। इसके बीस क्वेश्चन दिए हैं जिसके आंसर आपको बताना है ना। <clears throat> तो जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है वो क्या बोला है, choose appropriate articles for the given sentence, है ना। तो I enjoy reading, I enjoy reading comic in Time of India English daily newspaper that that was first published in 1838। तो इसमें हमको आर्टिकल बताना है कि इसमें कौन सा आर्टिकल यूज़ होगा। तो इसमें जो दिया है ऑप्शन नंबर फर्स्ट में द, द, ए, मतलब क्या यहाँ पे द, द और ए, तो हमको ये तीनों को बताना है क्रम से कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा। ऑप्शन नंबर ए, बी, ये मतलब ऑप्शन नंबर एक, दो, तीन और चार। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड। इसका जो राइट आंसर हो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड। तो जो पहला, पहला स्थान दिया गया है ना, तो उसमें क्या आ जाएगा आपका द आएगा, दूसरे पहले में इसमें यहाँ पर द आ जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा, I enjoy reading the comic in the Time of India and English daily newspaper was first published in 1838। Okay दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है वहाँ कहा गया है choose the correct from the modal auxiliary, auxiliary verb for the given sentence. मतलब हमको यहाँ पे मॉडल बताना है कौन सा मॉडल यूज होगा इस सेंटेंस में। All of us plan to go for a holiday when we get a long weekend off. तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं वो है वुड, नीड, शुड और यूज्ड टू। तो दोस्तों इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका शुड। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड शुड। क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर शुड। ओके दोस्तों, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा should, should, should. Right answer क्या हो जाएगा हमारा शुड। ठीक है, हमारा राइट आंसर हो जाएगा शुड। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। यहाँ कहा गया है choose the option that correctly sequence the following sentence. मतलब इसको क्रम से बताना है हमको कि कौन सा ये जो चार इसमें जो सेंटेंस दिए हैं कौन, यानी पहला आ, मतलब सबसे पहले कौन सा सेंटेंस आएगा, उसके बाद सेकंड नंबर पे कौन सा सेंटेंस आएगा, फिर थर्ड नंबर पे कौन सा सेंटेंस आएगा, वो हमको बताना है। इसमें क्रम बताना है इसका कि पहले कौन सा आएगा और लास्ट में कौन सा आएगा, ये क्रम से बताना है। तो इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका 2134। क्या हो जाएगा 2134। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, 2134। इसका मतलब ये है कि अगर से हम इनको क्रम से जमाते हैं, इन सेंटेंस को क्रम से लिखते हैं, तो उसका जो इसमें जो आ जाएगा वो ऑप्शन नंबर 2 में जो सेंटेंस दिया है ships sailing near southern New Zealand, southern New Zealand have been warned of icebergs, ये पहले में आ जाएगा। उसके बाद में सेकंड नंबर पे आ जाएगा some of them are bigger than house, और थर्ड में जो होगा वो होगा थर्ड नंबर वाला ही होगा one iceberg reported by a fishing boat was 200 metres long and 50 metres high. और फोर्थ में आ जाएगा आपका they are found mostly near south Island, south Island east coast. Okay, तो अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा वो हो जाएगा, और इसमें क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या कहा है, choose the correctly punctuated sentence. तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं ये आपके ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट ऑप्शन नंबर फर्स्ट है India celebrates its Independence Day on 15 August every year. Option number 2 में दिया है India celebrates its Independence Day on 15 August every year. Option number third में दिया है India celebrates its Independence Day on 15 August every year. और ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिया है India celebrate its Independence Day on 15 August every day. दोस्तों यहाँ पर केवल सिंबल का ही फ़र्क है ना। ये देखिए आपको ये आपको ये सिंबल दिख रहा है, ये सिंबल इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें है तो कहाँ पर है, इंडिया के बाद में। तो हमको ये बताना है कि इसमें जो करेक्टली ये जो सेंटेंस बनेगा एकदम परफेक्टली बनेगा, वो मतलब किस सिंबल को कहाँ पर यूज़ करना है वो हमको बताना है। ये देखिए आप लिस्ट में भी सिंबल दिख रहा है आपको, है ना। तो इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो दिया गया है आपका India celebrate its Independence Day on 15 August every year. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू। ये देखिए, है ना, ये वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट में दिया है आपका full stop. Okay, next question, next question हमारा रहेगा choose the option that best explains the highlighted expression. तो इसका जो क्वेश्चन बनता है वो ये बनता है कि the new rules in the country give business a leg up to face competition from other countries. तो इसके लिए जो ऑप्शन दिया है वो है इलीगल, इलीगल सेक्शंस, और दिया है उसके बाद में हिंड्रेंस, फिर असिस्टेंस, फिर उसके बाद में ऑप्शन नंबर फोर्थ में दिया है अ ब्लैंकेट राइट। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका असिस्टेंस। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका असिस्टेंस, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है चूज the appro appropriate, है ना, choose the appropriate conjunction for the given sentence. तो इस सेंटेंस में जो कंजक्शन है वो कौन सा कंजक्शन लगेगा। तो यहाँ पर दिया है he was the best candidate, he did not win the elections. तो इसमें कौन सा कंजक्शन यूज होगा आपको बताना है, एंड, बट, if या थॉ, है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका थॉ, ये जो है अपना थो, ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर में चलेंगे हम। इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन पर दिया है choose the word that is opposite is meaning to the highlighted word given below, है ना। तो इसके लिए जो अपोजिट वर्ड है वो क्या हो जाएगा, I always postpone the evil day when I have to visit the dentist, है ना, डेंटिस्ट। इसके लिए ऑप्शन दिए हैं सस्पेंड, डिफर, रेस्पाइट और हैस्टन। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ रेस्टन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे, choose the appropriate office prepositions for the given sentence. मतलब इसमें कौन सा प्रीपोजिशन यूज होगा इस सेंटेंस में वो हमको बताना है। तो इसका जो क्वेश्चन है वो है each year thousand people suffer life threatening diseases, है ना। तो इसके लिए जो ऑप्शन है वो दिए गए हैं among, out of, across, of, of और फ्रॉम, ऑफ और फ्रॉम दिया है और ऑफ और अगेंस्ट दिया है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑफ और फ्रॉम। तो यहाँ पर ऑफ यूज़ होगा और यहाँ पर फ्रॉम यूज़ होगा। तो इसका जो बनेगा वो बनेगा each year thousand of peoples, thousand of peoples suffer from life threatening diseases. Okay, अब हम चलेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। और नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है वो ये है, वो दिया है spot the error in the given sentence and choose the option that, एक मिनट, इसका जो होगा, इसका जो क्वेश्चन दिया वो क्या दिया है, spot the error in the given sentence and choose the option that rectifies, है ना, it rectifies it. One of my best friend is the witch, witch, है ना। तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं वो है one of my best friend are witch, one of my best friend is a witch, witch, और ऑप्शन नंबर थर्ड दिया है one of my best friends are witch, और ऑप्शन नंबर फोर दिया है one of my best friends is a witch. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका one of my best friend is a witch. Next question के ऊपर में चलेंगे। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the appropriated, appropriate option that change the given sentence into passive voice. इसका जो पैसिव वॉइस है वो क्या होगा, when will you return the book. तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो ऑप्शन है the book will be returned by you, the book will be returned by you when, और ऑप्शन नंबर थर्ड है वो होगा when will you return, when will you return, और ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा when will the book be returned. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका when will the book be returned. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्थ। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा आपका option number fourth right answer हो जाएगा। ओके दोस्तों, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है वो है choose the appropriated option the option that rewrites the given sentence in the active voice. इसके पहले पैसिव वॉइस पूछा था, अब हमको बताना है सेंटेंस का एक्टिव वॉइस क्या बनेगा ना। My pocket has been picked, option number first है someone has picked my pocket, someone has picked the pick, और ऑप्शन नंबर थर्ड है someone has pick pocked pocketed pocketed my pocket, और ऑप्शन नंबर फोर्थ है someone has picked pocketed me. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका someone has picked my pocket. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, someone has picked my pocket, ये इसका राइट आंसर होगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the appropriate from the from of the tense of the given sentence. मतलब हमको इसका टेंस बताना है ना, यानी कौन सा यूज़ होगा इसमें, कौन सा यूज़ होगा। तो इसके लिए जो क्वेश्चन है वो है by the time they the station the train. तो इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर ये जो ब्लैंक दिया है यहाँ पे, फर्स्ट में क्या आएगा और सेकंड में क्या आएगा वो बताना है हमको। रीच्ड, सेकंड में had left, reach left, hand had reached left, और हो जाएगा हैड रीच्ड हैड लेफ्ट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका रीच्ड और हैड लेफ्ट। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ये वाला इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे हम, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। Choose the appropriate form of the tense for the give sentence. तो इसमें बताना है हमको इस, इसका राइट आंसर क्या होगा। This grapes, this grapes blank sour. तो इसका, इसके लिए ऑप्शन दिए हैं is testing, watch test, test और टेस्ट, टेस्ट है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, टेस्ट, ओनली टेस्ट, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number third, only test. Next question के ऊपर चलेंगे और क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है choose the appropriate prepositional, prepositional phrase to complete the <clears throat> given sentence. तो इसके लिए जो क्वेश्चन बना है वो है ब्लैंक योर, ये दिया है blank your request we regret to inform your that it is not possible. तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं वो है with, with regard to, with regards to और बाय रिगार्ड टू और बाय रिगार्ड्स टू। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका विथ रिगार्ड टू। इसका आंसर क्या होगा, विथ रिगार्ड टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, option number A with regard to. Next question पर चलेंगे हम, अब आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। Question number fifteen, choose the most suitable determiner for the given sentence. When John returned from school, did he know that there was going to be a birthday party at home? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं लिटिल, अ लिटिल, मच और लेस। तो जिसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा option number A little. Okay, Question number 16, choose the option with the appropriate prefix to complete the given sentence. मतलब इसका प्रीफिक्स बताना है ना। द क्रिकेट प्लेयर्स इसमें दिया है blank timed hitting the ball it flew over his head and reached the boundary. Boundary क्या, रोप्स। इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं <clears throat> वो दिए हैं मिस, अन, डिस, माल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट मिस। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा आपका miss. Next question, choose the option that best, choose the option, choose the option that best transforms the given sentence into one using an adverb. तो इसके लिए जो क्वेश्चन बना है वो है the light went out the meeting had not ended. तो इसके लिए ऑप्शन है option number first before the meeting, before the meeting ended the lights were going out. Option number second है the lights were going out while the meeting was ending. Option number third है the lights went और the light went out at the end of the meeting. Option number fourth है the lights went out before the end of the meeting. इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका the lights went out before the end of the meeting. Next question के ऊपर चलेंगे अब हम, और क्वेश्चन नंबर जो 18 है, choose the correct form of verb that is in agreement with the subject. तो इसके लिए जो क्वेश्चन बना वो ये है, इसमें से हमको बताना है कि इन ऑप्शन में से फर्स्ट और सेकंड ब्लैंक्स में क्या आएगा। तो इसके लिए जो क्वेश्चन बना है वो है every year in our school the children who blank well well in the final exam, और आगे दिया हुआ है awarded prize during the annual day. तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए हैं were performed is will perform और परफॉर्म्स हैज परफॉर्म्स परफॉर्म are. इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा परफॉर्म और आर, परफॉर्म और आर। इसका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 19 पे, choose the correct form, choose the correct form of the verb from the following option in the given sentence, है ना। तो इसके लिए सेंटेंस में बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। My brother belong from service 3 year ago. इसका जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट में दिया है वो है रेटिरिंग, रेटिरिंग, रेट्राइड, रेट्री और रेट्रीस। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा रेट्राइड। ऑप्शन नंबर सेकेंड इसका राइट आंसर होगा। ओके दोस्तों, अब ये हमारा जनरल इंग्लिश का लास्ट क्वेश्चन है। इसका बीस, बीस क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं ना, ये बीसवां क्वेश्चन है।
तो इसमें दिया है choose appropriate article for the given sentence. इसमें बताना है कि हमको आर्टिकल कौन सा यूज होगा। The environment of earth is great blessing for mankind. तो हमको मालूम है कि देखिए यहाँ पे ये आ गया, हम लोग शॉर्टली याद रखते हैं ना। तो इसके लिए ऑप्शन दिया है an, the, a, the, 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 the और अ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका द और अ। इसका फर्स्ट में आएगा द और सेकंड में आ जाएगा अ। तो इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका the environment of the earth, the environment of the earth is a great blessing for mankind. Okay दोस्तों, तो हमारा ये ख़त्म हो चुका है। अब हम आए, आ गए हैं, हमारा जो टॉपिक है वो जनरल मैथमेटिक्स, इसके ट्वेंटी क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको, ठीक है। इसके हमारे को ट्वेंटी क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर तो हमारे पास में बोर्ड या पेन ऐसा तो कुछ है नहीं, इसलिए हम यहाँ पे इसको सॉल्व करके नहीं बता पाएंगे ना। तो हम इसको डायरेक्ट पढ़ के बता दे रहे हैं और इसका जो राइट आंसर होगा वो हम आपको बता दे रहे हैं। दोस्तों अगर आप वीडियो देखते देखते अपनी पेन कॉपी लेकर के आप सॉल्व करके देख सकते हैं, ठीक है। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट होगा वो क्या हो जाएगा, एक बैलगाड़ी 16 किलोमीटर प्रति घंटे की एक समान चाल से आगे बढ़ रही है तो 356 किलोमीटर यात्रा करने के लिए आवश्यक समय ज्ञात करें। तो यहाँ पर इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं 21 घंटे 70 मिनट, 22 घंटे 15 मिनट, 22 घंटे 55 मिनट और 22 घंटे 25 मिनट। तो इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा इसमें 22 घंटे 15 मिनट। आपको सॉल्व करके देखना है इसमें, और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा आपका 22 घंटे 15 मिनट। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। वाई अक्ष से बिंदु ऋण छः और ऋण एक की दूरी है। ऑप्शन दिए हैं दो, एक, पाँच और छः। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा छः। मैं केवल आपको क्वेश्चन बता दे रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे सॉल्व नहीं कर पाएगा आदमी, है ना, आपको खुद को सॉल्व करना है। यदि एक कैंडी बार का वजन 40 ग्राम है तो 4 किलो के थैले में कितनी कैंडी बार होगी? 40, 200, 400 और 100। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका 100। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक व्हेल शार्क प्रति घंटे 6 किलोमीटर की चाल से तैरती है तो 3 घंटे में कितनी दूरी तय करेगी? इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है 10 किलोमीटर, 50, 15 और 30 किलोमीटर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका 15 किलोमीटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रीति अपनी यात्रा का 40% पैदल और शेष बस द्वारा तय करती है। यदि उस एक मिनट, यदि उसे 80 किलोमीटर की दूरी तय करनी है तो उसके द्वारा बस की, बस से की गई यात्रा की दूरी क्या होगी बताना है हमको। 48 kilometre, 72 kilometre, 60 kilometre, 32 kilometre. इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 42 किलोमीटर। दोस्तों मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, इसको आपको सॉल्व करना होगा, पेन कॉपी लेकर के आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। मैं इसका क्वेश्चन को सीधे सीधे पढ़ के इसका राइट आंसर बता दे रहा हूँ।
यदि एक कक्षा में पचास छात्रा पचास छात्रों का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक सेब का प्रयोग किया जाता है तो 225 छात्रों का प्रतिनिधित्व करने के लिए कितने सेबों का कितने सेबों की आवश्यकता होगी? ऑप्शन दिए हैं four point seven five, four point two five, four और फोर पॉइंट फाइव। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पैकेट में चौदह पात्र है, एक पात्र में आठ कैप्सूल है। यदि कुल तेईस हज़ार पाँच सौ तेईस हज़ार पाँच सौ बीस कैप्सूल है तो पात्र में कैप्सूल पैक करने के लिए कितने पैकेटों की आवश्यकता होगी? एक सौ दस, दो सौ दस, दो सौ एक और दो हज़ार चार सौ चालीस। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका दो सौ दस। नेक्स्ट क्वेश्चन, sixty nine thousand eight hundred fifty three में के घन में इकाई का अंक क्या होगा? इसके लिए ऑप्शन दिए हैं नौ, सात, तीन और एक। तो दोस्तों इसके लिए जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। चर सहित सही समीकरण का चयन करें। ये दिया है, ये आपके ऑप्शन में दिए हुए हैं ना, ये इनमें जो ऑप्शन दिए गए हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ये वाला ऑप्शन नंबर चर सहित सही चर सहित सही समीकरण का चरण चयन करे बोल रहा है ना, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो three plus two bracket x minus one is equal to zero इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर होगा, है ना। के के किस मान के लिए रैखिक समीकरण प्रणाली two x plus three x A two x plus three y is equal to two k and five k ये five x plus k y is equal to minus two k अद्वितीय हल क्या होगा वो हमको बताना है। तो इसके लिए जो राइट आंसर इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं और इसके लिए जो ऑप्शन होंगे ये राइट आंसर जिसका होगा k not is equal to fifteen upon two, इसका राइट आंसर होगा option number one. Next question, यदि एम यदि एम माइनस फोर और टू के बीच एक मध्य मध्य बिंदु है तो एम के लिए पूर्णांक क्या होगा? और इसके लिए चार ऑप्शन दिए minus one, minus two, zero और वन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा minus one. Okay, next question, तेईस दशमलव जीरो चार का वर्गमूल क्या होगा? इसका ऑप्शन दिए गए हैं चार दशमलव आठ, शून्य दशमलव चार दो, चार अड़तालीस दशमलव शून्य दो और दो दशमलव दो। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चार दशमलव आठ। पूर्णांक की निम्नलिखित जोड़ियों में से किसका अंतर माइनस पाँच है? तो इसके लिए ऑप्शन दिए हैं minus two plus seven, है ना, six eleven seven minus two और माइनस थ्री माइनस टू, इसका राइट आंसर हो जाएगा सिक्स और इलेवन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल 104 सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर है और आधार के अनुसार ऊंचाई 8 सेंटीमीटर है, इसकी परिधि दी परिधि परिधि क्या होगी ज्ञात करना है। अगर से इसका आधार 9 सेंटीमीटर है तो, है ना, इसकी ऊंचाई ज्ञात करना है हमको, नहीं मतलब इसकी ऊंचाई 8 सेंटीमीटर दी है तो इसकी परिधि ज्ञात करना है अगर से, और इसकी इसका जो आधार होगा वो 9 सेंटीमीटर होगा। इसका ऑप्शन दिए है अड़तालीस सेंटीमीटर, चौवन सेंटीमीटर, छप्पन सेंटीमीटर और चौवालीस सेंटीमीटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फोर्टी फोर सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन six x y square minus eleven में एक्स का गुणांक है? तो इसके लिए ऑप्शन दिए हैं six y, six x y square और सिक्स वाई स्क्वायर और सिक्स। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा six y square. Okay, next question, एक ड्रम टू अपान थ्री भरा हुआ है, मतलब दो बटे तीन भाग भरा हुआ है। यदि ड्रम को भरने के लिए और अधिक पचास लीटर की आवश्यकता है तब ड्रम की क्षमता को ज्ञात करना है, कितनी होगी क्षमता। इसके लिए ऑप्शन दिए हैं तीन सौ इकतीस दशमलव तीन लीटर, दो सौ लीटर, एक सौ पचास लीटर और इसमें दिया है एक सौ ये सौ हंड्रेड अपान थ्री लीटर। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका एक सौ पचास लीटर। और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में दिया है bracket minus three upon two into three upon seven plus bracket के अंदर दिया है five upon two into three upon seven. तो इसका जो ऑप्शन दिए हैं इसमें, इसको हल करके इसका आंसर जो आया है वो उसके लिए ऑप्शन दिए हैं seven upon a two upon seven, seven upon two, five upon seven और थ्री अपान सेवन। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका three upon seven. Next question, A B और सी तीन संख्याएं हैं, ए का एक बटे तीन बी है, सी बराबर पचहत्तर है जो कि ए से तीस अधिक है, तो बी को हमको ज्ञात करना है। तो इसके लिए ऑप्शन दिए हैं पंद्रह, पैंतालीस, तीस और पच्चीस। तो इसका जो राइट, इसको हल करने के बाद में जो आंसर आएगा वो हो जाएगा आपका पंद्रह। अब हमको इसका विस्तार करके बताना है ब्रैकेट के अंदर three x minus two x, three x minus two x bracket में वर्ग दिया हुआ है इसका, है ना। इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं option number first, second, third, fourth. तो ये ऑप्शन देख लीजिएगा आप, है ना। और इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका nine x square plus four a four y square minus twelve x y. और मैथ्स का, जनरल मैथ्स का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसमें हो जाएगा A into A into A into B into B into B को इस रूप में अभिव्यक्त कर सकते हैं, मतलब किस रूप में लिख सकते हैं हम इसको, वो हमको आपको बताना है। इसमें से ऑप्शन दिए हैं आपको चार। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए बी का क्यूब, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अब दोस्तों हमारे बच गए बीस क्वेश्चन जनरल साइंस के। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है साइंस के बीस क्वेश्चन, जिसमें से पहला क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। जब हम एक पानी से भरी एक बाल्टी को उठाते हैं तो वस्तु पर कार्यरत बल होता है, क्या होता है? घर्षण बल, पेशीय बल, स्थिर वैद्युत बल और चुंबकीय बल। जब हम एक पानी से भरी जब हम एक पानी से भरी एक बाल्टी को उठाते हैं तो वस्तु पर कार्यरत बल कौन सा होता है? तो वो हो जाएगा आपका पेशीय बल। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर हो जाएगा, पेशी बल। पेशी बल इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। और हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी एक अप्रत्यक्ष रोग है, वेक्टर बॉर्न डिसीज है, कौन सी, कौन सा रोग है बताना है हमको, हैजा, एड्स, मलेरिया या तपेदिक। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका राइट आंसर मलेरिया। क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका? मलेरिया। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। और हमारा जो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन संरचनाओं के पास अगली पीढ़ी के लिए जानकारियाँ है? तो इसके लिए जो ऑप्शन दिए गए हैं वो है डीएनए, आरएनए, प्रोटीन और नाभिक। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा right answer DNA, deoxyribonucleic acid. ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो, हम्म, एक मिनट रुकिएगा, है ना, हाँ, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हमारा right answer option number A DNA. चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। मजबूत और मजबूत और गैर लचीला, मजबूत और गैर लचीला संयोजी ऊतक कौन सा है? कंडरा, उपास्थि, हड्डी और स्नायु। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, इसका राइट आंसर हो जाएगा बोन, है ना, हड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक खेती योग्य क्षेत्र में अवांछित पौधा है, यह पोषक तत्वों, आश्रय और सूरज की रोशनी के लिए मुख्य फसल के साथ प्रतिस्पर्धा करता है। इसके लिए ऑप्शन दिए हैं खरपतवार, मैदानी कीट, भंडारण कीट और फसल। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका खरपतवार, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, हीलियम के 16 ग्राम के परमाणुओं की संख्या की गणना करें। हमको बताना है अगर से हीलियम का परमाणु द्रव्यमान अगर से चार म्यू बराबर होता है, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर इसमें ऑप्शन दिए हैं चौबीस दशमलव शून्य नौ इंटू दस पर तेईस की घात, छः दशमलव शून्य दो गुणित दस पर तेईस की घात और एक दशमलव पाँच शून्य पाँच into ten raise to power twenty three और ऑप्शन नंबर फोर दिया है वो है sixteen into six point zero two into ten raise to power twenty three. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा twenty four into zero nine into twenty four point zero nine into ten raise to power twenty three. Next question, एक परमाणु के नाभिक की खोज इनके द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी परमाणु के नाभिक की खोज? जे जे थॉमसन, चैडविक प्रयोग, रदरफोर्ड की जो स्वर्ण पन्नी प्रयोग है उसके द्वारा, या मिलिकन का तेल ड्रॉप प्रयोग किसके द्वारा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा परमाणु की नाभिक की खोज रदरफोर्ड का जो स्वर्ण पन्नी की जो प्रयोग है उसके माध्यम से किया गया था, है ना, नाभिक का खोज। जंग का रासायनिक सूत्र क्या होगा? आपको बताना है जंग का रासायनिक सूत्र क्या होगा। F E G L T two, F E O और F E three O four और ऑप्शन नंबर फोर दिया है F E two O three. तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा F E two O three. इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, F E two O three. अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में, और हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है एक माचिस की एक माचिस की एक माचिस की डिबिया की लंबाई मीटर के पैमाने पर रख कर मापी जाती है। यदि एक सिरा 25.7 सेंटीमीटर है और दूसरा 29.2 सेंटीमीटर पर है तो माचिस की डिबिया की वास्तविक लंबाई क्या होगी? ऑप्शन दिए हैं 2.5 centimetre, 3.5 centimetre, 25.7 centimetre, 29.2 centimetre. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 3.7 सेंटीमीटर। ओके, अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर में। दोस्तों आप वीडियो देख रहे हैं, अगर से आपको पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है और अगर से आपको ऐसे ही वीडियो देखना है तो आप exam favourite चैनल में जा सकते हैं। exam favourite चैनल की प्लेलिस्ट में अभी ये मेरा पहला वीडियो है, previous question paper का ये मेरा पहला वीडियो है। तो मैं इसके जेल प्रहरी प्रीवियस ईयर के नाम से एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, उसमें टोटली अब इसके बाद जो जितने भी वीडियो रहेंगे वो जेल प्रहरी प्रीवियस ईयर के जो पेपर है उसके नाम से जो प्लेलिस्ट बना कर रखा हूँ बनाऊंगा मैं भी exam favourite चैनल पर, उस पर मैं डाल दूंगा। अगर से आपको देखना है तो आप exam favourite चैनल में जाकर के देख सकते हैं। अगर से आपको रेगुलरली देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपके पास में, और बेल बेल आइकन को आप ऑन कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ तो आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाए। अब हम चलेंगे टेंथ क्वेश्चन पर साइंस के। तो क्वेश्चन नंबर टेंथ वो है, खोखली ईंटों से बनी बाहरी दीवारों वाले घर है। तो इसके लिए ऑप्शन होंगे सस्ते होते हैं, हवा को फंसाते हैं और गर्मियों में कमरों को ठंडा रखते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड आसानी से विघटित हो जाते हैं और ऑप्शन नंबर फोर्थ है वो हो जाएगा आपका बहुत अधिक मजबूत होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, हवा को फंसाते हैं और गर्मियों में जो कमरों कमरे होते हैं ना रूम, उनको ठंडा रखते हैं। जो खोखली ईंटों से जो बनी होती है दीवारें घर की, वो क्या करती है, हवा को फंसा के रखती है ताकि गर्मियों में जो कमरे रहते हैं वो ठंडे रह सके, है ना। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, यदि एक वस्तु समतल दर्पण के सामने उससे 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी जाती है तो निर्मित प्रतिबिंब होगा। वस्तु के पीछे 20 सेंटीमीटर, दर्पण के पीछे 20 सेंटीमीटर, वस्तु के पीछे 10 सेंटीमीटर और वस्तु के पीछे 10 सेंटीमीटर।
तो इसके लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका दर्पण के पीछे दस सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। खमीर का उपयोग एल्कोहल और वाइन मतलब शराब के व्यावसायिक उत्पादन के लिए किया जाता है। सूक्ष्मजीवों की किस श्रेणी से यह संबंध रखता है? इसके लिए ऑप्शन दिए हैं कवक, जीवाणु, प्रोटोजोआ और शैवाल, है ना। कवक, जीवाणु, प्रोटोजोआ और शैवाल। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका कवक। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर चलेंगे और हमारा जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है वो है, एक विद्युत घंटी को एक बेल जार के अंदर रखा गया जो हवा बंद है। यदि घंटी बज रही है और वायु को धीरे धीरे एक निर्वात पंप की मदद से हटा दिया जाता है तो क्या होगा, हमको बताना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट, हवा स्तंभ के कंपन का आयाम घटता है, हवा स्तंभ के कंपन की संख्या घटती है, स्ट्राइकर के कंपन की संख्या घटती है और स्ट्राइकर के कंपन की संख्या बढ़ती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हवा स्तंभ के कंपन का आयाम घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का उपयोग इस रूप में किया जाता है, मतलब किस रूप में किया जाता है बताना है हमको। कपड़ा उद्योग में डाई के रूप में, कृत्रिम शर्करा के रूप में, उर्वरक के रूप में या अम्ल तत्वनाशक के रूप में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अम्ल तत्व को नाशक के रूप में। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भूकंप क्षेत्र में किस प्रकार की इमारतें अधिक सुरक्षा प्रदान करती है? इसके लिए है ऑप्शन भूकंप रोधी इमारतें, बहुमंजिला इमारतें, मिट्टी और पंख से बनी इमारतें और लास्ट ऑप्शन है कांच और ईंटों से बनी इमारतें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भूकंप रोधी इमारतें। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? नमक प्राप्त करने के इसके लिए ऑप्शन होंगे नमक प्राप्त करने के लिए समुद्र के पानी का वाष्पीकरण, ऑप्शन नंबर बी है मीथेन का जलना, सी कपूर का ऊर्ध्वपातन और काफ़ी में चीनी घोलना। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन कौन सा है वो हो जाएगा मीथेन का जलना जो है वो है आपका रासायनिक परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तो निम्नलिखित में से कौन सा टेस्टर कम संवेदनशील होता है? तो ऑप्शन है एक टेस्टर जिसमें एलईडी का प्रयोग किया जाता है, एक टेस्टर जिसमें चुंबकीय द्विक द्विसूचक का उपयोग किया जाता है, एक टेस्टर जिसमें उच्च वाट तापन तंतु का प्रयोग किया जाता है और क्वेश्चन नंबर ये ऑप्शन नंबर फोर्थ होगा एक टेस्टर जिसमें कम वाट के बल्ब का उपयोग किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक टेस्टर जिसमें एक उच्च वाट तापन तंतु का प्रयोग किया जाता है, हीटिंग फिलामेंट का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, निम्नलिखित में से किसका वजन सबसे अधिक है, ये हमको बताना है। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर फर्स्ट है एक ग्राम कार्बन एन परमाणुओं के शून्य दशमलव पाँच ग्राम अणु, और ऑप्शन नंबर थर्ड है रजत के ten raised power twenty three परमाणु, और ऑप्शन नंबर फोर्थ है सी ओ टू अणुओं के ten raised power twenty three अणु। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका रजत के ten raised power twenty three परमाणु, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो है बर्फ़ के गलनांक को निर्धारित करने के लिए एक थर्मामीटर को बर्फ़ से आधे भरे हुए एक बीकर में डाल दिया जाता है और कमरे के तापमान है। इस थर्मामीटर रीडिंग को बर्फ़ के गलनांक के रूप में लिखा, लिख लेना चाहिए। तो, तो इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है तापमान जब ली गई पूरी बर्फ़ पिघल जाती है और पानी शेष रह जाता है। ऑप्शन नंबर सेकंड तापमान जब बर्फ़ पिघलना शुरू होती है, और ऑप्शन नंबर थर्ड है जब एक विशेष तापमान पर थर्मामीटर के पारद का स्तर स्थिर रहता है, और ऑप्शन नंबर जो फोर है वो दिया गया है जब तापमान माइनस टू सेल्सियस से बढ़ना शुरू होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा जब एक विशेष तापमान पर थर्मामीटर में पारद का स्थित पारद का स्तर स्थिर रहता है। अब हमारा साइंस, जनरल साइंस का और इस क्वेश्चन पेपर का सबसे लास्ट क्वेश्चन है, और वो है भोजन तैयार करने के लिए भोजन तैयार करने के लिए हरे पौधे निम्न में से किसका उपयोग करते हैं? तो ऑप्शन दिए गए हैं कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रेट, फास्फेट और सूर्यप्रकाश का। कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, खनिजों और सूर्यप्रकाश का, ऑक्सीजन, कार्बोहाइड्रेट और सूर्यप्रकाश का, और फोर्थ ऑप्शन है ऑक्सीजन, नाइट्रेट, सल्फेट और सूर्य का प्रकाश। तो हमको तो मालूम है कि ऑक्सीजन तो लेते नहीं है ना, ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। और यहाँ पर क्या दिया है उसने, नाइट्रेट फास्फेट है ना, ये तो नाइट्रेट फास्फेट लेते नहीं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number second carbon dioxide, पानी, खनिज और सूर्य प्रकाश का। कार्बन डाइऑक्साइड, पानी, खनिज और सूर्य प्रकाश का। तो दोस्तों अगर से आपको वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा ताकि ये जो वीडियो है उन तक पहुंच सके और वह भी इन previous year question paper के का फ़ायदा उठा सके। और दोस्तों आपको अगर से ऐसी ही क्वेश्चन अगर से आपको देखना है तो आप exam favourite चैनल में जा सकते हैं और जा कर के जेल प्रहरी प्रीवियस पेपर के नाम से मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा, उसमें आप देख सकते हैं। अगर से आप चैनल को सब्सक्राइब कर देते हैं तो आपको जब भी वीडियो डलेगा आपको उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।